नूह हिंसा को लेकर आपकी वैचारिकता क्या है, आप क्या सोचते हैं इस बारे में?
इसके पीछे जो भी राजनीतिक तत्व रहे हैं, चाहे किसी विशेष समुदाय से रहे हैं, समुदाय का जो विधायक जी हैं इंजीनियर मामन खान मामन खान जी जो हैं इंजीनियर, वो विधायक हैं।
मामन
और मैं समझता हूं कि वो बच्चे भी नहीं हैं, ज़रूरी उन्होंने संविधान को पढ़ा होगा।
हाँ।
उन्होंने भी जो अपना वो नहीं निभाया है, एक देश का अच्छा नागरिक, अच्छा पॉलिटिशियन होने का दर्जा उन्होंने भी नहीं निभाया है।
नमस्कार, मैं रवि कुमार और आप देख रहे हैं Dainik bharosa. नूह हिंसा को लेकर हमारे साथ बातचीत के लिए कैप्टन शीशपाल रोहिल्ला जी मौजूद हैं, जो कि मोहननगर कॉलोनी से प्रधान हैं। उनसे बातचीत करेंगे नूह हिंसा को लेकर। कैप्टन साहब, हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
सर, नूह हिंसा को लेकर आपकी वैचारिकता क्या है, आप क्या सोचते हैं इस बारे में?
नूह के अंदर जो दंगा हुआ है, इससे मेरा जो अपना वैचारिक जो भावना है वो ये निकल के आती है। मैं एक इंडियन आर्मी का रिटायर्ड कैप्टन शीशपाल, मैं ये महसूस करता हूँ कि देश के अंदर कहीं भी इस टाइप के जो भड़काऊ भाषण या दंगे फसाद होते हैं, अल्टीमेटली इससे हमारा देश की जो इंटरनल सिक्योरिटी है वो कमज़ोर होती है और देश का आपसी भाईचारा खराब होता है इस, इस टाइप के माहौल से।
जी। जी।
इसके पीछे जो भी राजनीतिक तत्व रहे हैं या जो भी कोई संघ का कार्यकर्ता रहे हैं, चाहे किसी विशेष समुदाय से रहे हैं, उनको जो भड़काऊ भाषण एक महीना पहले, जल यात्रा से एक महीना पहले यदि उन्होंने वीडियो अपलोड कर दिया है कि भाई आ, आपका बहनोई आ रहा है, तो ये इस देश के अंदर किसी एक विशेष समुदाय को डायरेक्ट इंडिकेशन है भड़काऊ टाइप के लिए।
हम्म। हम्म।
तो मैं उन लोगों से ये अपील करना चाहूँगा कि इस टाइप के बयानबाजी और भड़काऊ भाषण से बचना चाहिए और किसी जाति विशेष, समुदाय विशेष को कभी भी टारगेट नहीं बनाना चाहिए, जैसा कि इसमें बनाया गया।
जी। हम्म। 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 हम्म।
और ये जो साजिश हुई है नूह के अंदर जो हमला हुआ है, इसको ऐसे दंगा नहीं कह सकते कि अचानक कोई र्यूमर छूट गया, ये प्री प्लान था।
हम्म।
प्री प्लान था जिसके प्री प्लान जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया है कि उन्होंने एक वीडियो डाल दिया, वीडियो डाल दिया बिट्टू बजरंगी एंड मोनू मानेसर।
किसकी तरफ से था ये प्री प्लान? किसने? जी।
बिट्टू बजरंगी उसमें बोलता है कि भाई जो है कि मैं आपके बहनोई आ रहे हैं या आपका जो है कि आप फूल माला के लिए तैयार हो जाओ, mewat में हम लोग आ रहे हैं।
हम्म।
तो एक ये धर्म विशेष, जाति विशेष, समुदाय विशेष के लिए एक ये उनकी तरफ से गलत मैसेज दिया गया और जो कि उनको दिल को आहत हुई उस चीज़ को लेकर के।
हम्म। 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 हाँ।
तो मोनू मानेसर और बिट्टू बजरंगी वो अभी मेरे हिसाब से वो बच्चे हैं।
हम्म। हम्म।
यदि मैं अपनी एज से उनको कंपैरिजन करता हूँ तो वो अभी बच्चे हैं, वो 30-35 साल से ज़्यादा के बच्चे नहीं हैं, मैच्योरिटी नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
मैं उस
नहीं, दूसरी तरफ से भी तो वीडियोस जारी किए गए थे।
विशेष, विशेष समुदाय का जो विधायक जी हैं,
हम्म।
इंजीनियर मामन खान, मामन खान जी जो हैं इंजीनियर, वो विधायक है और मैं समझता हूं कि वो बच्चे भी नहीं हैं, विधायक हैं।
हम्म। मामन खान जी। हाँ।
उन्होंने राजनीति में आने से पहले भी उनको मतलब क्या है कि इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको पढ़ने का मौका मिला होगा और नहीं उनसे पहले मिला तो राजनीति में आने के बाद ज़रूरी उन्होंने संविधान को पढ़ा होगा।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
उन्होंने भी जो अपना वो नहीं निभाया है, एक देश का अच्छा नागरिक, अच्छा पॉलिटिशियन होने का दर्जा उन्होंने भी नहीं निभाया है।
जी। हम्म।
वो विधानसभा के अंदर बयानबाजी करते हैं कि ठीक है तुम मतलब मेवातियों को इतना कमज़ोर समझा है कि आ जाओ तुम्हारी हम प्याज सी फोड़ देंगे, जो कि दुनिया सुन रही है उसके न्यूज़ को।
इन
तो वो भी उनका मतलब एक उन्होंने पेट्रोल इकट्ठा कर दिया और विधायक महोदय ने उसको चिंगारी का रूप दिखा दिया।
हम्म। हम्म।
इससे ऐसा लगा कि उन्होंने तो ठीक है एक बयान डाल करके भाई तुम्हारा बहनोई आ रहा है, स्वागत के लिए तैयार हो जाओ, उन्होंने तो एक फ्यूल इकट्ठा कर दिया पेट्रोल, और इन्होंने भाई साहब ने उनको चिंगारी दिखा दिया, माचिस दिखा दिया, जिससे ये आग भड़क गई।
हम्म।
और ना ही तो इसमें मोनू मानेसर का कुछ बिगड़ा, ना ही बिट्टू बजरंगी का कुछ बिगड़ा, ना ही उस विधायक का कुछ बिगड़ा।
हम्म। हाँ। हाँ।
अल्टीमेटली जिन लोगों की जान इसमें गई है उनकी क्षति उनके परिवार को खलेगी।
हाँ। हम्म।
आज हम सब उसके जो अपना प्रदीप प्रदीप पंडित जी, प्रदीप शर्मा, जो कि अपना bajrang dal का और इधर अपना एरिया का बादशाहपुर का कार्यकर्ता था और हमारी ही कॉलोनी में वाटिका कुंज में लगभग वो पंद्रह साल के आसपास से इधर रह रहा था लगभग। तो इंडिविजुअल हर एक धार्मिक उसमें बढ़ चढ़ के काम करता था, हर जगह वो पहुंचता था। देश को सर्वोपरि रखते हुए उसने अपने परिवार को नहीं देखा।
जी।
मैं आज जो है कि अपना खुद उसके पैतृक गांव में जा कर के उसके बड़े भाई से मिला, प्रदीप से, नहीं सॉरी दीपक, उनका नाम है भाई का दीपक, मरने वाला प्रदीप, उसका पिताजी, परिवार के बाकी सदस्यों से भी मिले हैं।
जी।
जो बंदा अपने परिवार को ना देखते हुए और देश हित और धार्मिक कार्यों में इतना अपने आप को वो इन्वॉल्वमेंट रखता है, वो बंदा गलत हो ही नहीं सकता, क्योंकि उसके
इस पू, जी पूरी हिंसा के बीच में क्या सरकार को, शासन प्रशासन को इस बीच में किसी तरह की इंटेलिजेंस नहीं थी उनकी कि इस तरह की हिंसा हो सकती है, इंतजामात किए जाएं, सुरक्षा के इंतजामात किए जाएं, शासन प्रशासन को सतर्क किया जाए?
इसमें देखो, यदि जिस पैमाने पे ये हिंसा भड़की है उसको देखते हुए तो ये महसूस होता है कि हमारी जो मौजूदा सरकार की जो भी इंटेलिजेंस है वो काम नहीं किया है सर, उसमें मतलब उसको ढिलाई उनकी महसूस हुई है इसमें सीधी सीधी, क्योंकि यदि एक महीना दो महीना पहले यदि बिट्टू बजरंगी या मोनू मानेसर का वीडियो अपलोड होता है या विधायक
हम्म। नंबन खान, हाँ।
मामन खान उनका वीडियो अपलोड होता है सोशल मीडिया पे, उसके तहत जो हमारे अधिकारी हैं इतने बड़े बड़े इंटरव्यू दे करके वो आईपीएस, एसपी, डीएसपी उस ओहदे पे पहुंचते हैं, तो उनको अपना आईक्यू उस समय लगा लेना चाहिए कि भाई ये मतलब भड़काऊ भाषण इधर से भी आया, इधर से भी आया, और ये मतलब क्या है कि दोनों समुदायों के बीच में कुछ ना कुछ घटना घट सकती है। तो जब प्रशासन से परमिशन ली गई थी एक महीना पहले या दो महीना पहले, तो उनको उसी हिसाब से एडुकेटली जो है कि फोर्स का अरेंजमेंट करना चाहिए था। ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है प्रशासन की।
जी।
तो इसमें उन्होंने नहीं एडुकेट अपना वो किया अरेंजमेंट सिक्योरिटी का, तो मैं ये मानूंगा कि इसमें कहीं ना कहीं फेलियर है जो हमारा प्रशासन है, कहीं ना कहीं उनसे चूक हुई है इस मामले में। और ये चूक के दो कारण हो सकते हैं। एक तो उनको ये फेथ होगा आपस में कि भाई हम 1947 से एक साथ रह रहे हैं और पहली बार कोई ये यात्रा नहीं निकल रही है, इससे पहले भी यात्राएं निकली हैं, कभी ऐसा नहीं हुआ तो इस बार भी नहीं होगा कुछ हो सकता इस चीज़ को लेकर के उन्होंने ओवरलैप कर दिया होगा सिक्योरिटी।
जी।
बट मैं जो मानता हूँ एज ए मतलब आर्मी पर्सनल, सिक्योरिटी को कभी भी नज़रअंदाज करना ही नहीं चाहिए, चाहे कितनी भी सुख शांति चल रही हो और चाहे कितना भी टेंशन का माहौल बन रहा हो। और ये तो टेंशन शो कर चुके थे दोनों तरफ से, मतलब क्या है कि विधायक अपना मामन खान जी भी अपना भड़काऊ भाषण दे चुके थे और बिट्टू बजरंगी एंड मोनू मानेसर भी भड़काऊ भाषण दे चुके थे। तो इन दोनों भाषणों को देखते हुए, दोनों वीडियोज़ को देखते हुए सोशल मीडिया पे इसको सिक्योरिटी को कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए था। हमारे जो ऊंचे ओहदे पे जो सिक्योरिटी फोर्सेस जैसे एसपी, डीएसपी, आईजी, डीआईजी जो भी बैठे हुए हैं, इनको इस चीज़ को संज्ञान में गहराई से लेना चाहिए था।
पूरी हिंसा को लेकर दर्शक आपको देख रहे हैं कि पूरी हिंसा को लेकर आप क्या मैसेज देना चाहेंगे दर्शक को?
मैं अभी तो इस हिंसा को देखते हुए जो कि दर्शकों को अपना यही कहना चाहूँगा कि जहाँ भी इस टाइप का अभी भी कुछ पता चलता है तो सभी से वही एक गुजारिश है कि इसको जो भड़काऊ टाइप के भाषण है, यदि आपको लगता है कि भाई ये भड़काऊ भाषण है तो उसको आप उसका हिस्सा ना बने कि उसको आगे भेजें और जो है कि उससे बढ़ बढ़ावा जो बाकी लोगों को मिले। दूसरा, आपके आस पड़ोस में आप कुछ र्यूमर्स सुनते हैं या कुछ ऐसी बातें सुनते हैं, भला ही आपको एक लगता है कि ये चीज़ सही है और आपको ऐसा भी लगता है कि भाई सही को बताने से और बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, तो आप उसको यदि हो सकता है तो उसको बोलो कि यार ऐसा नहीं है, ऐसा है।
जी।
तो ये मतलब जनता से अपील है, क्योंकि अल्टीमेटली इसमें हमारा जो पड़ोसी देश हैं वो भी इसमें फ़ायदा उठाएंगे, तो हमें अपने देश की सिक्योरिटी को हम खुद बरकरार रखते हुए और हमें अपने आंतरिक मामले खुद ही रिजॉल्व करने चाहिए और आपसी भाईचारा हमेशा बना के रखना चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद शीशपाल जी, हमारे साथ आप जुड़े।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ कैप्टन शीशपाल सिंह रोहिला जी, और भी नूह हिंसा को लेकर लगातार लोगों के मत और विचार आपके बीच साझा करते रहेंगे। कुछ समय अंतराल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
नमस्कार।